फिर अमिताभ ने rekha को मारना शुरू कर दिया। इतनी बुरी तरह से मारा, इतनी बुरी तरह से मारा कि उनकी खाल उधड़ गई और rekha खून से लहूलुहान हो गई। आजू बाजू खड़े सभी लोग ये भयंकर दृश्य देख सन्न हो गए। सभी साल 1978 में रिलीज होने वाली फिल्म गंगा की सौगंध की शूटिंग चल रही थी। फिल्म का एक आउटडोर शूटिंग शेड्यूल राजस्थान के जयपुर में था। अब जाहिर सी बात है, amitabh bachchan और rekha जैसे सुपरस्टार्स को लाइव देखने के लिए सैकड़ों की संख्या में लोग जमा हो गए। लोकेशन पर rekha की शूटिंग चल रही थी कि तभी अचानक भीड़ में खड़ा एक आदमी rekha पर ल्यूड रिमार्क्स यानी कुछ भद्दी टिप्पणियां करने लगा। आसपास के लोगों ने उसे मना किया, यूनिट मेंबर्स ने उसे रोका, मगर वो नहीं माना। rekha का शूट खत्म हो गया तो वो लोकेशन से चली गई। कुछ समय बाद अपनी एक दूसरी सीन की शूटिंग के लिए फिर से लोकेशन पर वापस आई तो वो शख्स फिर से rekha पर भद्दी टिप्पणियां करने लगा। इस बार आसपास के लोग या यूनिट मेंबर्स कुछ कहते इससे पहले ही amitabh bachchan की आंखें गुस्से से लाल हो गईं। सबने देखा कि देखते ही देखते amitabh bachchan लोकेशन से भीड़ के बीच कूदे और दौड़कर उस शख्स के पास पहुंचे और उसका गिरेबां पकड़ लिया और उसे जमकर कूटा, खूब पीटा उसको। हमेशा काम डाउन और बड़े ही प्रोफेशनल रहने वाले अमिताभ की ऐसी हरकत देख आसपास के लोगों के साथ पूरा फिल्म क्रू दंग था। यही वो पहली घटना थी जिस घटना ने amitabh bachchan और rekha के इस अफेयर को दुनिया के सामने लाकर खड़ा कर दिया। तमाम फिल्म मैगजीन्स ने इस घटना को अपने पन्नों पर जोर शोर से छापा और लिखा कि हमेशा ठंडे रहने वाले अमिताभ rekha के लिए इतना गर्म पड़ गए। आखिर माजरा क्या है? लगता है दोनों के बीच कुछ तो चल रहा है। और ऐसा नहीं था कि अमिताभ केवल इस बार rekha के लिए इतना प्रोटेक्टिव हुए थे ना। जब प्रोड्यूसर टोनी जुनेजा अपनी ड्रीम फिल्म राम बलराम बना रहे थे तो उन्होंने इस फिल्म में amitabh bachchan और rekha जैसी सेंसेशनल कास्ट को कास्ट किया। जब ये खबर amitabh bachchan की पत्नी जया बच्चन तक पहुंची तो बड़ी टेंशन में आ गई। जया नहीं चाहती थी कि अमिताभ rekha के साथ काम करें। उन्होंने अमिताभ को लाख बार समझाया, लाख मनाने की कोशिश की कि वो rekha के साथ काम मत करें, मगर अमिताभ नहीं राजी हुए। इत्तेफाक से टीटो जया के क्लास फेलो रह चुके थे। जया ने चुपचाप अकेले में टीटो से मुलाकात की और उन्हें अपनी सारी बात बताई और उनसे ये इल्तिजा की कि वो फिल्म से rekha को निकाल जीनत अमान को साइन कर ले।
टीटो के लिए ये जीती मक्खी निकलने जैसा था, अपनी फिल्म को ज़बरदस्त डेंट देने जैसा था, मगर फिर भी कॉलेज के ज़माने की दोस्ती के लिए वो इतनी कुर्बानी देने को राजी हो गई। उन्होंने फिल्म से rekha को बाहर निकाल दिया और ज़ीनत अमान को साइन कर लिया। जब rekha को ये मालूम चला कि उन्हें फिल्म से निकाल ज़ीनत अमान को साइन कर लिया गया है तो वो बहुत परेशान हो गई, क्योंकि rekha amitabh bachchan के साथ काम करने का ये मौका मिस नहीं करना चाहती थी। उन्होंने राम बलराम के डायरेक्टर विजय आनंद से मुलाकात की और उनसे अपनी ये ख्वाहिश जाहिर की कि वो राम बलराम की हीरोइन बनना चाहती हैं। विजय आनंद ने उनसे कहा, यार चाहता तो मैं भी यही हूँ, मगर क्या करूँ, टीटो जी प्रोड्यूसर हैं, आखिरी फैसला तो उन्हीं का होगा ना। तुम ऐसा करो कि किसी तरह टीटो जी को मना लो कि वो तुम्हें फिल्म में साइन कर ले। rekha ने बहुत सोचा, बहुत सोचा, बहुत सोचा, आखिर में उन्हें एक तजवीज़ सूझ गई। उन्होंने प्रोड्यूसर टीटो से मुलाकात की और टीटो के सामने एक ऐसा ऑफर रख दिया कि टीटो उन्हें फिल्म में साइन करने पर मजबूर हो गए। rekha ने टीटो से कहा कि वो राम बलराम में मुफ्त काम करने को तैयार हैं। टीटो के लिए तो ये हींग लगे ना फिटकरी, फिर भी रंग चढ़ गया चोखा वाला हाल हो गया। amitabh bachchan और rekha की सेंसेशनल कास्ट, जिसे कास्ट करने के लिए वो कोई भी कीमत देने को तैयार थे, rekha उसमें बेकीमत काम करने को तैयार थी, मुफ्त में काम करने को तैयार थी। यानी amitabh bachchan और rekha जैसी सेंसेशनल कास्ट भी मिल गई और rekha को दी जाने वाली मोटी रकम भी बच गई। टीटो तुरंत अपने कॉलेज के ज़माने की सारी पुरानी यारी भूल गई और उन्होंने तत्काल ज़ीनत अमान को फिल्म से निकाल rekha को फिल्म में दोबारा साइन कर लिया और जल्दी ही फिल्म की शूटिंग भी शुरू कर दी। जब जया बच्चन तक ये खबर पहुंची कि राम बलराम में rekha को दोबारा साइन कर लिया गया है और तो अब शूटिंग भी शुरू कर दी गई है, तो वो भड़क उठी। वो तुरंत ही बिना किसी को भी बताए राम बलराम के सेट पर पहुंच गई। जैसे ही सेट पर पहुंची, उनकी नज़र सीधे amitabh bachchan और rekha पर पड़ी, जो सेट पर दूर किनारे कोने में अकेले बिल्कुल पास-पास खड़े हुए थे और मुस्की मारते हुए एक दूसरे से मगन होकर बातें करने में मशगूल थे। ये दृश्य देख जया अपने आपे से बाहर हो गई। वो बिना किसी से कुछ भी कहे rekha और अमिताभ की ओर बढ़ने लगी और जल्दी ही उनके पास पहुंच गई। rekha और अमिताभ उन्हें देख इससे पहले कि कुछ कहते, जया ने अपने बाएं हाथ से rekha के बाएं गाल पर टड़ाक खींच के एक तमाचा मारा। rekha के गाल पर जया के हाथ की नीली उंगलियां उपट आईं और उनकी आंखों में आंसू छलक उठे, लेकिन उन्होंने किसी से कुछ कहा नहीं, चुपचाप वहां से चली गई।
समझदार और गंभीर जया की ऐसी हरकत देख प्रोड्यूसर टीटो के साथ पूरा फिल्म यूनिट और खुद अमिताभ भी हैरत में पड़ गए। लेकिन जल्दी ही अमिताभ की ये हैरतमंद आंखें गुस्से से लाल होकर सुर्ख हो गईं और अमिताभ जया पर बड़बड़ाते हुए गुस्से में आकर शूटिंग छोड़ सेट से चली गई। जब यश चोपड़ा अपनी बहुचर्चित फिल्म Silsila बना रहे थे, अच्छा Silsila का क्लाइमैक्स ये है ना कि rekha अपने ऑन स्क्रीन पति संजीव कुमार को आग में जलने से बचाने के लिए जाती हैं और अमिताभ जया के पास जाते हैं, मगर मूल पटकथा में ये क्लाइमैक्स नहीं था। पहले पटकथा में क्लाइमैक्स कुछ यूं था कि जया rekha को धक्का देकर आग से बचा लेती हैं और संजीव कुमार को बचाने के लिए अमिताभ जाते हैं। इस सीन की शूटिंग भी शुरू हो गई थी। अच्छा, rekha को जया द्वारा अपने को धक्का दिए जाने के शॉट में जया के इरादों पर कुछ संदेह था, इसलिए उन्होंने कैमरामैन को पहले ही स्पष्ट निर्देश दे दिए थे कि वो केवल एक दफ़ा ये शॉट देंगी, इसके बाद रीटेक नहीं देंगी, चाहे सीन शूट हो या ना हो। बहरहाल यश चोपड़ा ने एक्शन कहा, कैमरे ने रोल करना शुरू किया, जया ने rekha को धक्का दिया, लेकिन गलती से खुद भी फ्रेम के बाहर चली गई। rekha को समझ आ गया कि शॉट खराब हो गया और जैसा कि उन्होंने पहले ही इरादा पक्का कर लिया था, बिना किसी से कुछ भी कहे, बिना किसी की ओर देखे तक वो सेट से चली गई। सेट पर मौजूद सब कोई ये देख हैरान हो गया। इतने में ही आराम कुर्सी पर आराम से आराम फरमा रहे amitabh bachchan ने भौहें तानी और आंखें तरेर कर जया की ओर देखा। मशहूर फिल्म लेखक यासिर उस्मान अपनी किताब rekha The Untold Story में लिखते हैं कि अमिताभ की तरेरी हुई आंखें मानो जया से कह रही थीं, तो तुमने कुछ किया क्या? हाँ? अमिताभ के भावों को भांप कर जया तुरंत एक मासूम बच्चे की तरह अपने बचाव में बदहवास होकर कहने लगी, मैंने उसे कुछ भी नहीं किया, मैंने उससे कुछ भी नहीं कहा, सच्ची। और ये कहते हुए जया की आंखों में आंसू छलक पड़े। मशहूर डायरेक्टर मुजफ्फर अली कहते हैं कि वो अमिताभ जो किसी के द्वारा rekha को कुछ गलत कहे जाने, उनको कुछ गलत किए जाने या उनको किसी भी तरह से चोट पहुंचाने को बर्दाश्त तलक नहीं कर सकते थे, वो rekha जो अमिताभ को हमेशा इन्हें, इनके, उन्हें, उनको कहकर संबोधित किया करती थी। मुजफ्फर अली के मुताबिक जैसा कि आम भारतीय समाज में शादीशुदा महिलाएं अपने पतियों को संबोधित करती हैं। एक दिन ऐसा भी आ गया जब इन्हीं rekha ने अमिताभ से बदतमीजी से बातें की और यही अमिताभ, इन्होंने गुस्से में भड़क कर rekha को इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा कि उनकी खाल उधड़ गई और rekha खून से लहूलुहान हो गई। ये खतरनाक वाकया घटित हुआ amitabh bachchan ही की फिल्म लावारिस के सेट पर। लावारिस में वैसे rekha ने काम नहीं किया था, मगर फिर भी अमिताभ से मिलने के लिए अक्सर वो लावारिस के सेट पर आती रहती थी। एक दिन इसी लावारिस के सेट पर amitabh bachchan और rekha में झगड़ा शुरू हुआ। फसाद की वजह थी एक लड़की। ये जया बच्चन नहीं थी, ये थी फिल्म लावारिस में amitabh bachchan के साथ काम करने वाली एक ईरानियन डांसर, उनका नाम था नेली। rekha का आरोप था कि अमिताभ का नेली के साथ अफेयर शुरू हो गया है, चक्कर चालू हो गया है और अमिताभ अपने आप पर rekha की इस भरोसेहीनता पे भड़क उठे। देर तक चली इस नोकझोंक और विवाद का अंजाम यह हुआ कि rekha रोते हुए सेट से चली गई। उस दौर की तमाम फिल्म मैगजीन्स ने इस घटना को बहुत ही हल्का-फुल्का अपने पन्नों पर छापा था, मगर यासिर उस्मान अपनी किताब rekha The Untold Story में लिखते हैं कि मशहूर फिल्म मैगजीन स्टारडस्ट ने इस घटना को बड़ी ही तफसील के साथ अपने पन्नों पर छापा था और साथ ही एक चौंकाने वाला दावा किया था। स्टारडस्ट के मुताबिक उस लड़ाई के दौरान अमिताभ गुस्से में अपना आपा खो बैठे। फिर अमिताभ ने rekha को मारना शुरू कर दिया। इतनी बुरी तरह से मारा, इतनी बुरी तरह से मारा कि उनकी खाल उधड़ गई और rekha खून से लहूलुहान हो गई। आजू-बाजू खड़े सभी लोग ये भयंकर दृश्य देख सन्न हो गए। सभी अपनी दांतों तले उंगली दबाकर यह दृश्य देख रहे थे। ऐसा स्टारडस्ट ने अपने पन्नों पर छापा था। यासिर उस्मान अपनी किताब rekha The Untold Story में लिखते हैं कि यही वो पल था, यही वो लम्हा था जिस लम्हे amitabh bachchan और rekha के रिश्ते में पहली दफा दरार आई। दोनों का मन खट्टा हो गया। इसके कुछ दिनों बाद ही अमिताभ के साथ वो बहुचर्चित कुली एक्सीडेंट हो गया, जिस एक्सीडेंट के बाद जब अमिताभ बम्बई के मशहूर हॉस्पिटल ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में एडमिट थे, तब देश की नामचीन हस्तियां उनसे मिलने के लिए अस्पताल पहुंच रही थी, सिवाय एक के, वो थी rekha.
रिपोर्ट्स के मुताबिक rekha को अस्पताल में अमिताभ से मिलने की इजाज़त नहीं थी। एक तरीके से rekha अस्पताल में बैन थी, उनके आने पर प्रतिबंध लगा हुआ था। यासिर उस्मान अपनी किताब rekha the untold story में लिखते हैं कि मशहूर फिल्म मैगजीन मूवी में छपी एक रिपोर्ट के मुताबिक एक दिन सुबह सुबह तड़के सुबह rekha अस्पताल पहुंच गई। अस्पताल के सन्नाटे में उन्हें अंदर आने की इजाज़त दे दी गई, लेकिन अमिताभ से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। इसी वजह से rekha अमिताभ के रूम के बाहर डोरवे पर ही खड़ी हो गई। थोड़ी देर अमिताभ को देखती रहीं और फिर मन ही मन एक प्रार्थना कर वापस चली गई। अमिताभ के स्वास्थ्य लाभ के लिए जया ही की तरह rekha भी भगवान के दरवाजे पहुंची। उन्होंने उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर में अमिताभ के स्वास्थ्य लाभ के लिए एक विशाल जाप का आयोजन करवाया और तिरुपति में अमिताभ के स्वास्थ्य लाभ के लिए मन्नत मांगी, वो भी मंदिर तक नंगे पांव चलकर। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हॉस्पिटल में rekha अमिताभ से न मिले, यह फैसला जया बच्चन का नहीं था, खुद amitabh bachchan का था। अमिताभ ने ही rekha पर अस्पताल में प्रतिबंध लगा दिया था, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि rekha उनसे मिले या वो rekha से मिले। यासिर उस्मान अपनी किताब rekha the untold story में लिखते हैं कि कुली एक्सीडेंट के बाद amitabh bachchan का ये जो रिकवरी पीरियड था, ये वही पीरियड था जिस पीरियड में amitabh bachchan और जया बच्चन कुछ सालों के बाद करीब हुए और amitabh bachchan और rekha दूर हो गए। अमिताभ ने rekha को फिर से उनके अकेलेपन के अंधेरों में अकेले ही छोड़ दिया। कुली एक्सीडेंट ने amitabh bachchan, rekha और जया बच्चन इन तीनों के आपसी रिश्तों के समीकरणों पर किस तरह से प्रभाव डाला था, ये आप इसी से समझ सकते हैं कि amitabh bachchan के ठीक होकर घर आ जाने के कुछ दिनों बाद जया बच्चन ने अपना एक इंटरव्यू दिया। उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि मुझे उस दूसरी औरत, जैसा कि तब अपने इंटरव्यूज़ में जया rekha को इसी उपनाम से संबोधित किया करती थी, जया ने कहा कि मुझे उस दूसरी औरत पे बहुत तरस आता है और साथ ही उस पे हंसी भी आती है। क्या वो इतनी मूर्ख है कि उसे इतना भी नहीं मालूम कि एक शादीशुदा मर्द चाहे कुछ भी हो आखिर में अपनी पत्नी के पास ही लौट आता है? एक शादीशुदा मर्द से उसने ये एक्सपेक्ट कैसे कर लिया कि वो उसे एक्सेप्ट कर लेगा?
इसके जवाब में कुछ दिनों बाद दिए अपने एक इंटरव्यू में rekha ने कहा, हाँ उसने ऐसा किया। जैसा कि तब अपने इंटरव्यूज़ में rekha amitabh bachchan को इसी उपनाम से संबोधित किया करती थी। rekha ने कहा, हाँ उसने ऐसा किया केवल अपनी इमेज को बचाने के लिए। ये इमेज ऐसी चीज़ है ना, इसके लिए वो करना पड़ जाता है जो इंसान नहीं करना चाहता। उसे अपने बीवी बच्चों के साथ-साथ अपने माँ-बाप की भी इज्जत बचानी है। rekha के मुताबिक भाई ऐसे कौन से माँ-बाप होंगे जिनकी इज्जत ना जा रही हो, जो जलील ना हो रहे हों कि उनका बेटा एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में फंस गया है। यासिर उस्मान अपनी किताब rekha the untold story में लिखते हैं कि ये वो वक्त था जब amitabh bachchan और rekha के रिश्तों में टूटन साफ तौर पर नज़र आने लगी थी और तमाम मीडिया मैगजीन्स में इस पर खबरें भी ज़ोर शोर से छपने लगी थी।